हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Examgurooji चैनल के daily current affairs के वीडियो में। आज 25 दिसंबर 2020 है और आज की वीडियो में हम 24 और 25 दोनों दिन के current affairs की बात करेंगे। मैं माफ़ी चाहता हूं, कल आपके लिए वीडियो लेकर नहीं आ पाया। आज इसमें दोनों दिन के current affairs को शामिल कर लेंगे। इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा। ये पीडीएफ आपको हमारी Telegram चैनल से मिल जाएगी, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। उसके अलावा ये पीडीएफ आपको हमारी एप्लीकेशन Examgurooji ऐप से मिल जाएगी और Examgurooji ऐप से ही आप एमपीपीएससी के लिए प्रिंटेड नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, हिंदी माध्यम में और इंग्लिश माध्यम में दोनों में। तेरह सौ निन्यानवे में इंग्लिश माध्यम में और बारह सौ निन्यानवे में हिंदी माध्यम में। उसके अलावा एमपीपीएससी के लिए हमारी नोट्स की रिवीजन क्लास स्टार्ट हो गई है, लाइव क्लास स्टार्ट हो गई है। शाम को छः बजे से इंडियन ज्योग्राफी की क्लास होती है, इंडियन ज्योग्राफी ज्योग्राफी की क्लास हो रही है। शाम को सात बजे मैं एमपी की हिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ, आप वो क्लास लेना मत भूलिए। और शाम को आठ बजे आयोग की क्लास होती है, राहुल सर पढ़ा रहे हैं। तो ये तीन क्लासेस छः सात आठ बजे से होती हैं, तो आप इनको जरूर लीजिए। उसके अलावा एमपीएसआई और पुलिस के लिए भी आपको नोट्स मिल जाएंगे, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे थॉट ऑफ the day की, जो आज का हमारा मोटिवेशनल पावरफुल थॉट है कि जितना तपोगे उतना निखरोगे। हम में से हर कोई जो लाइफ में जितनी संघर्ष से गुजरेगा, जितनी मेहनत करेगा, जितनी कश्मकश करेगा, जितना आगे बढ़ने के लिए जद्दोजहद करेगा, वही आगे बढ़ेगा, उसी का रूप निखर के आएगा। रूप का मतलब यहाँ पर है कि उसकी सफलता और बढ़ चढ़ के होगी, उसकी सफलता और निखर के आएगी। तो अगर आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, अगर आपकी लाइफ में परेशानी है, तो यकीन मानिए ये वो परेशानी है जो आपको मांझ कर साफ करके और उज्जवल बना देंगी, और साफ कर देंगी, और आगे बढ़ा देंगी। आप जितनी परेशानियों के बाद निकलोगे तो आपका जो रूप होगा वो और अच्छा होगा। इसी थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्विक रिवीजन कल के पढ़े गए current affairs के प्रश्नों का। पहला प्रश्न है कि इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है? तो बाईस से लेकर पच्चीस दिसंबर तक। दूसरा प्रश्न, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो बाईस दिसंबर को। तीसरा प्रश्न है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश ने प्रतिष्ठित लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये अमेरिका ने किया है। चौथा प्रश्न है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत और किस देश के बीच छठवें संवाद सम्मेलन को संबोधित किया है? तो भारत और जापान के बीच में हुआ है। पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस देश में कोरोना वायरस का एक नया रूप या स्ट्रेन मिला है? ये ब्रिटेन में मिला है। और छठवां प्रश्न है कि सेना का मिलिट्री सैलरी पैकेज के लिए किस बैंक से करार हुआ है? तो ये बैंक ऑफ बड़ौदा से। सातवां प्रश्न है कि भारतीय उद्योग एवं वाणिज्य मंडल, जिसे एसोचेम कहा जाता है, इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो विनीत अग्रवाल। और आठवां प्रश्न कि ASSOCHAM enterprise of the century award से किसे सम्मानित किया गया है? तो रतन टाटा को। नौवां प्रश्न है कि किस राज्य में भूमि विवाद खत्म करने को बरासात विवाह अभियान शुरू किया गया है? तो उत्तर प्रदेश में। और दसवां प्रश्न है कि BBC sports personality of the year का अवार्ड किसने जीता है? तो ये अवार्ड जीता है लुइस हैमिल्टन ने। ये थे हमारे कल के पढ़े गए current affairs के प्रश्नों का क्विक रिवीजन। आगे बढ़ेंगे, आज के प्रश्नों की बात करेंगे। और आज के current affairs का पहला प्रश्न है कि सभी वाहनों के लिए फास्ट टैग कब से अनिवार्य कर दिया गया है? और इसको एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से अनिवार्य कर दिया गया है, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है।
डिटेल देख लीजिए क्या है। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के मंत्री हैं नितिन गडकरी। इन्होंने घोषणा की है कि 1 जनवरी 2021 से देश में सभी वाहनों के लिए अब फास्ट टैग अनिवार्य होगा। फास्टैग वाहन चालकों के लिए उपयोगी है। क्यों क्यों उपयोगी है? क्योंकि इससे नगद भुगतान के लिए जो टोल प्लाजा होता है उस पर अभी तक रुकना पड़ता था, अब वो रुकना नहीं पड़ेगा। इससे ईंधन भी बचता है और समय की भी बचत होती है। फास्टैग एक प्रकार की रेडियो फ्रिक्वेंसी से काम करता है। उसमें जैसे हमारे सिम कार्ड में बैलेंस हम डालते हैं उसी प्रकार से बैलेंस डाल देते हैं और जैसे ही वहाँ से टोल प्लाजा से गुजरता है तो वो रेडियो फ्रिक्वेंसी के थ्रू टोल प्लाजा पर जो मशीन लगी हुई होती है वहाँ से उसको दोनों एक दूसरे से टेथर कर जाते हैं, दोनों दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं और उतनी राशि सीधे आपके खाते से काट ली जाती है। बात करें दूसरे प्रश्न की कि राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो ये दिवस जो मनाया जाता है 24 दिसंबर को मनाया जाता है, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो हर साल देश भर के अंदर 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये इसलिए मनाया जाता है कि 1986 में इसी दिन यानी 24 दिसंबर 1986 को राष्ट्रपति जी के द्वारा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 को मंजूरी दे दी गई थी और इसके बाद ये लागू हो गया था। इस अधिनियम का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है उपभोक्ताओं को का जो शोषण होता है अलग-अलग तरीके से, जैसे कि उनको खराब सामान दे दिया जाता है, प्रॉपर उनको सर्विस नहीं मिलती, अनुचित व्यापार के तरीके उल्टे सीधे एडवर्टाइज दिखाए जाते हैं। इस प्रकार से सुरक्षा प्रदान करने के लिए ये जो है दिवस मनाया जाता है, इसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए। बात करें तीसरे प्रश्न की कि एम आर सेम मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है, इसका विकास भारत ने किस देश की सहायता से किया है, किया किस देश के साथ मिलकर किया है, तो ये भारत और इसराइल ने मिलकर इसको विकसित किया है, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ, इसने ओडिशा के पास, ओडिशा तट के पास से चांदीपुर, चांदीपुर से सतह से हवा में मार करने वाली मध्यम दूरी की एम आर सेम मिसाइल का या प्रक्षेपास्त्र का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है और इसे भारत और इसराइल के द्वारा संयुक्त रूप से डिजाइन किया गया है, तो ये आप याद रखेंगे। बात डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation की करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। अध्यक्ष इसके जी सतीश रेड्डी हैं और इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, strength origin is in science. बात करें चौथे प्रश्न की कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डीटीएच सेवाओं में कितने प्रतिशत एफडीआई को मंजूरी दी है। डीटीएच का मतलब डायरेक्ट टू होम, इसमें 100% एफडीआई को यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को मंजूरी दे दी गई है। डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डायरेक्ट टू होम प्रसारण सेवाओं के लिए यानी डीटीएच सेवाओं के लिए संशोधित दिशा निर्देशों को मंजूरी दी है और इसके साथ के साथ बाद में जो है डीटीएच है इसमें 100% प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, इसके साथ साथ लाइसेंस की जो अवधि है उसको बढ़ाकर 20 साल कर दिया है। अभी तक लाइसेंस की अवधि 10 साल होती थी, अब लाइसेंस 20 साल की अवधि के लिए जारी किए जाएंगे।
और उसके बाद हर दस साल में इनको नवीनीकृत करवाया जा सकेगा। बात करेंगे पांचवें प्रश्न की कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं थावरचंद गहलोत, इन्होंने किस मोबाइल एप्लीकेशन का शुभारंभ किया है? तो इनके द्वारा स्वच्छता अभियान नाम की एक एप्लीकेशन का शुभारंभ किया गया है, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं थावरचंद गहलोत, इन्होंने मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है, इसका नाम है स्वच्छता अभियान। और गंदे शौचालयों पर और सिर पर जो मेला ढोने वाले लोग हैं उनकी पहचान के संबंध में इसमें आंकड़े जियो टैग किए जा सकेंगे और इसके द्वारा स्वच्छता मोबाइल ऐप बनाया गया है। और सरकार अस्वच्छ शौचालयों की पहचान करेगी और हाथ से मेले की सफाई जो करते हैं, ये कुप्रथा देश के अंदर है, हालांकि लगभग खत्म हो चुकी है, तो इसी को भी समाप्त करने के लिए भारत सरकार प्रतिबद्ध है और इस ऐप के द्वारा इस चीज़ की जानकारी प्राप्त की जा सकेगी। बात करेंगे छठवें प्रश्न की कि किस राज्य में स्थित झीलों वाले आर्द्र क्षेत्र यानी कि जिसको रामसर स्थल भी कहा जाता है, इसमें स्टार्सपुक झील और कार्स झील, कार झील शामिल है। इसको रामसर स्थलों के बयालीसवें स्थल के रूप में शामिल किया गया है और ये जो है लद्दाख में स्थित है, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो भारत ने लद्दाख में झीलों के आर्द्र क्षेत्र हैं स्टार्टअप स्टार्सपुक झील और कार झील, इसको रामसर स्थलों की बयालीसवें स्थल के रूप में शामिल किया है। और इस परिसर में दो झील हैं, ये दोनों झील आपस में जुड़ी हुई हैं। एक झील मीठे पानी की है जिसका नाम है स्टार्सपुक झील और दूसरी है खारे पानी की झील सोकार झील, याद रखिएगा। और रामसर सूची जो होती है वो अंतर्राष्ट्रीय महत्व के ऐसे जल क्षेत्रों को उसमें शामिल किया जाता है जिनका संरक्षण उस क्षेत्र में जो पक्षी आते हैं और दूसरे जो जीव हैं, यानी उस पूरी झील का, उस पूरी जगह का जो इकोसिस्टम होता है उसको संरक्षित करना अनिवार्य माना जाता है। मानव की दखल से जिसका इकोसिस्टम बिगड़ सकता है तो उसको संरक्षित करने के लिए। त्योंकार क्षेत्र की बात करें तो वर्ल्ड लाइफ इंटरनेशनल ने इसको ए वन श्रेणी के महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र भी घोषित किया है। और मध्य क्षेत्र, मध्य एशिया से जो पक्षी आते हैं उनका ये इंपॉर्टेंट है जगह। यहाँ काली गर्दन वाले क्रेन जो है जिसके सारस कहते हैं, समेत काफ़ी बड़ी संख्या में और पक्षी यहाँ पर पाए जाते हैं। बात करें सातवें प्रश्न की कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने फिल्म प्रभाग, फिल्मोत्सव निदेशालय, national film archives of India और भारतीय बाल फिल्म सोसाइटी इसको किसमें समाहित करने का, यानी इन चारों को मिलाकर एक बनाने का फैसला किया है और इनका समाहित किया जाएगा राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम में, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है national film development corporation corporation में। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो सरकार ने राजस्व की बचत, क्योंकि इनमें अभी अलग अलग राजस्व देना पड़ता था, बेहतर इनमें समन्वय हो सके और ठीक से इनको मैनेज किया जा सकता है, इसी के लिए राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम से मैं विकास फिल्म से जुड़ी चार संस्थाओं को विलय करने का फैसला किया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने फिल्म प्रभाग, फिल्मोत्सव निदेशालय, national film archives of India और भारतीय बाल फिल्म सोसाइटी इसको राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम में समाहित करने को मंजूरी दे दी है। और भारत में याद रखिएगा तीन हजार से ज़्यादा फिल्में हर साल बनती हैं और दुनिया की सबसे बड़ा फिल्म निर्माता देश भारत है।
बात करें आठवें प्रश्न की कि इसरो किस आईआईटी में स्पेस एकेडमिक सेंटर खोलेगा, तो इसरो अपना सेंटर जो है आईआईटी बीएचयू जो कि बनारस, वाराणसी में है वहां पर खोलेगा। डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो अंतरिक्ष कार्यक्रम की भविष्य की प्रौद्योगिकी में उन्नत अनुसंधान को नई दिशा देने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने आईआईटी बीएचयू में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं और इसके तहत संस्थान में एक क्षेत्रीय स्पेस एकेडमिक सेंटर खोला जाएगा और ये जो क्षेत्रीय एकेडमिक सेंटर होगा ये उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी गतिविधियों को बढ़ावा देगा। ये आपको इसमें याद रखना है। बात करेंगे इसरो की। इसरो मतलब इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका इसरो इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को और इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। अध्यक्ष वर्तमान में डॉक्टर के सिवान है। बात करें नवे प्रश्न की कि UNICEF photo of the year पुरस्कार किस भारतीय ने जीता है, तो ये जीता है सुप्रीतम भट्टाचार्य ने, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो भारत के फोटोग्राफर हैं सुप्रीतम भट्टाचार्य, इनको UNICEF photo of the year का दूसरा पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। और संयुक्त राष्ट्र की जो बच्चों के लिए काम करने वाली संस्था यूनिसेफ, वो हर साल बच्चों के मसलों से जुड़े तीन सर्वश्रेष्ठ फोटोग्राफर्स को सम्मानित करती है। भट्टाचार्य ने क्या किया है, तो इन्होंने झारखंड का झारिया जो कोयला खनन क्षेत्र है वहाँ पर काम करने वाले जो लोग हैं, जो श्रमिक माता पिता है और वहाँ रहने वाले जो बच्चे हैं, उनकी तस्वीरों को द्वितीय पुरस्कार दे दिया गया है। इसमें बहुत सारी तस्वीरें हैं जिसकी एक तस्वीर यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। और ग्रीस के लेस्बोस द्वीप पर शरणार्थी शिविरों में लगी आग के दौरान फोटोग्राफर एंजेलोस जोजिनस द्वारा ली गई तस्वीरों को प्रथम पुरस्कार दिया गया है। बात करें दसवें प्रश्न की कि विश्व बैंक ने भारत में राजमार्गों के लिए कितने मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं, तो 500 मिलियन डॉलर की यह परियोजना जिस पर हस्ताक्षर हुए हैं, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो भारत सरकार और विश्व बैंक ने राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश इन राज्यों में ग्रीन हाईवेज का निर्माण होना है, ग्रीन राष्ट्रीय राजमार्ग कॉरिडोर का निर्माण होना है। इसके लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की एक परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं और इस परियोजना को सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की सुरक्षा और हरित प्रौद्योगिकी को मुख्यधारा में लाने की जो क्षमता वो बढ़ाएगी। विश्व बैंक की जो सहयोगी संस्था है International Bank for Reconstruction and Development, इसके द्वारा ये 500 मिलियन डॉलर का लोन करीब 18.5 साल की परिपक्वता अवधि के लिए दिया जाएगा, यानी इतने साल के बाद इस लोन को वापस करना होगा। बात करें विश्व बैंक की तो इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। स्थापना हुई थी जुलाई 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में। अध्यक्ष डेविड मालपास हैं और एमडी और मुख्य वित्तीय अधिकारी इसकी संतुला अंशुला कांत है।
बात करें ग्यारहवें प्रश्न की कि यूएन वीमेन और किस राज्य सरकार ने भारत के पहले जेंडर डेटा हब के लिए समझौता किया है और ये समझौता किया है केरल की सरकार ने, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो संयुक्त राष्ट्र महिला और केरल सरकार ने भारत के पहले जेंडर डेटा हब की स्थापना के लिए हाथ मिलाया है और जेंडर हब नवंबर 2015 में जेंडर इक्वलिटी पर आयोजित इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के माध्यम से निर्धारित लक्ष्यों पर आधारित है और अधिक सटीक जानकारी, सटीक आंकड़ों को एकत्रित करके, विश्लेषित करके उपयोग करना, करता है और इस केंद्र के महिला अधिकारों की नीति निर्माण के तरीकों को सूचित करता है। तो ये काम होगा इसका। बात करेंगे अब हम केरल की, तो मैप में देख लीजिए दक्षिण भारत का राज्य केरल, इस तरफ इसके कर्नाटक है और इस तरफ इसके आंध्र प्रदेश है। राजधानी तिरुवनंतपुरम है, मुख्यमंत्री पी विजयन है, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान है। लोकसभा की यहाँ पर 20 सीटें हैं, राज्यसभा की 9 सीटें हैं, विधानसभा की 141 सीटें हैं। प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों की बात करें तो एराविकुलम नेशनल पार्क है यहाँ पर, साइलेंट वैली नेशनल पार्क यहाँ पर है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पर है, अनामुडी सोला नेशनल पार्क है और माथी केतान नेशनल पार्क है। प्रमुख बांधों में इडुक्की बांध है जो कि पेरियार नदी पर है और पिची बांध है जो कि मनाली नदी पर है। बात करेंगे बारहवें प्रश्न की कि केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किस राज्य के पहले तेल और गैस रिजर्व को देश को समर्पित किया है और ये पश्चिम बंगाल में इन्होंने किया है, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री है धर्मेंद्र प्रधान और इन्होंने बंगाल में है उत्तर 24 परगना जिला, इसमें एक तेल और गैस उत्पादन फील्ड को, यानी कि उस जमीन से तेल और गैस निकाला जाता है, इसको 20 दिसंबर को देश को समर्पित किया और ये राज्य का पहला तेल और गैस रिजर्व है। यहाँ से निकाला जा रहा जो तेल है उसको इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन यानी आईओसी की जो हल्दिया रिफाइनरी है वहाँ पर भेजा जा रहा है और राज्य में तेल और गैस का पहला रिजर्व जो था 2018 में खोजा गया था। बात करें पश्चिम बंगाल की तो मैप में देख लीजिए, ये पश्चिम बंगाल है। 26 जनवरी 1950 को गठन हुआ था, राजधानी कोलकाता है, मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हैं, राज्यपाल यहाँ की जगदीप धनखड़ हैं। लोकसभा में 42 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, विधानसभा में दो सौ पंचानवे सीटें हैं। प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों की बात करें, सुंदरवन नेशनल पार्क यहाँ पर है, नेवरा वैली नेशनल पार्क है, सिंगलीला नेशनल पार्क यहाँ पर है, बुक्सा टाइगर रिजर्व है, गोरुमारा नेशनल पार्क है और जलदापारा नेशनल पार्क है। बात करें तेरहवें प्रश्न की कि एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किस राज्य को 2100 करोड़ रुपए के ऋण देने की घोषणा की है और ये घोषणा की है त्रिपुरा राज्य के लिए, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने पूर्वोत्तर राज्यों में शहरी क्षेत्रों और पर्यटन के विकास के लिए त्रिपुरा सरकार को 2100 करोड़ रुपए का ऋण देने को घोषणा की है और इसके तहत त्रिपुरा के अंदर जो 20 शहरी स्थानीय निकाय हैं उनको कवर किया जाएगा और पर्यटन क्षेत्र के सभी पर्यटन स्थलों, उन पर जाने वाले मार्गों और पर्यटकों के लिए सुविधाओं को इसमें कवर किया जाएगा। बात एशियाई विकास बैंक की करें, इसका मुख्यालय मनीला जो कि फिलीपींस की राजधानी है, यहाँ पर स्थापना हुई थी 16 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को। सदस्य देशों की संख्या 68 है।
वहीं त्रिपुरा की बात करें तो ये त्रिपुरा है जो तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। इसकी राजधानी अगरतला है। मुख्यमंत्री विप्लव देव हैं, बीजेपी की सरकार है, राज्यपाल रमेश बेस हैं। लोकसभा की दो सीटें हैं, राज्यसभा की एक सीट है, विधानसभा की साठ सीटें हैं। प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों की बात करें तो clouded national leopard national park यहाँ पर है, बिसन या राजभरी नेशनल पार्क यहाँ पर है। बात चौदहवें प्रश्न की होगी कि बीसीसीआई के निर्विरोध उपाध्यक्ष कौन बने हैं, तो ये उपाध्यक्ष बने हैं राजीव शुक्ला, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो राजीव शुक्ला बीसीसीआई के निर्विरोध उपाध्यक्ष बने हैं और शुक्ला जो है इन्होंने माहिम वर्मा की जगह ली है और इस साल उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था माहिम वर्मा ने। इसके अलावा जो पूर्व भारतीय क्रिकेटर हैं चेतन शर्मा, इनको बीसीसीआई की जो सीनियर पुरुष चयन समिति है उसके अध्यक्ष बनाया गया है। पुरुष सीनियर चयन समिति में तीन सदस्यों को चुना गया है, चेतन शर्मा जो अध्यक्ष के रूप में, अभय कुरुविला और देवाशीष मोहंती। बात करें पंद्रहवें प्रश्न की कि नाडा ने बास्केटबॉल खिलाड़ी सतनाम पर लगाया प्रतिबंध लगाया है, तो कितने साल का प्रतिबंध उन्होंने लगाया है, तो ये जो प्रतिबंध नाडा ने लगाया है नेशनल डोपिंग एजेंसी ने, ये लगाया है दो साल के लिए, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो एनबीए टीम में ड्राफ्ट किए गए पहले भारतीय खिलाड़ी थे ये सतनाम सिंह भामरा और राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी ने डोपिंग उल्लंघन के कारण इन पर दो साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। सतनाम पिछले साल डोप टेस्ट में विफल रहे थे और 25 साल के सतनाम हैं, इनने हिगे नामाइन के नाम से एक दवा का सेवन किया था और इसके दोषी पाए गए थे। इस दवाई को 2017 में ही प्रतिबंधित पदार्थों की सूची में वाडा, जो विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी है, उसने शामिल कर लिया था। ये था आज का हमारा करंट अफेयर का वीडियो। अब बात करेंगे कल के सवाल की। कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि किस देश की रॉयल सऊदी लैंड फोर्स ने सेना अध्यक्ष एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर दिया है और ये सऊदी अरब की फोर्स है, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। आप में से बहुत सारे लोगों ने इस प्रश्न का सही उत्तर दिया। आज के प्रश्न का उत्तर सही देना मत भूलिएगा। आज का हमारा प्रश्न है कि किस राज्य में गोबर से बने उत्पादों के लिए पहला गोधन एम्पोरियम खोला गया है, तो इनमें से किस राज्य में गोधन एम्पोरियम खोला गया है कमेंट करके जरूर बताइएगा और ये वीडियो कैसा लगा बताना मत भूलिएगा। आज की बात होगी यहीं समाप्त। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।